हेलो दोस्तों, ONLINE FARM में आपका स्वागत है। देखिए, बिहार biscomaun 2020 में जो फॉर्म आया था, assistant assistant godown manager, assistant IT assistant, MTS, finance cum officer का, इस तरह करके सारा वैकेंसी आया था, जिसका एग्जाम 31 रिटर्न एग्जाम हुआ है 31 दिसंबर 2020 को। ठीक है दोस्तों, 31 दिसंबर 2020 को जो एक 2021 के जस्ट एक दिन पहले इसका एग्जाम लिया गया था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब जो है इसका रिजल्ट कब तक आएगा, रिजल्ट कब तक, कितने लड़के होंगे सिलेक्ट, आगे का प्रोसेस क्या होगा और आगे के प्रोसेस यानी इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे, सारा इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं दोस्तों। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को पहुंचाने के लिए शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। आपको बताएंगे कि रिजल्ट कब तक आएगा विथ प्रूफ, प्रूफ के साथ आपको बताएंगे कि किस तरह मतलब कह सकते हैं कि रिजल्ट कब तक आएगा और डेट क्लियर बता देंगे आपको, इतना तारीख को आएगा तो रिजल्ट आएगा। देखिए दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं, ज़्यादा लंबा ना करते हुए। तो देखिए दोस्तों, ये जो है आ, पिछले साल 2019 में ये वैकेंसी आया हुआ था। उसका एक व्यक्ति का एडमिट कार्ड है, एक, एक जो कैंडिडेट थे उनका एडमिट कार्ड था। देखिए, एग्जाम लिया गया था 10 मार्च 2019 को, संडे को, साढ़े तीन बजे से साढ़े पाँच बजे के शिफ्ट में हुआ था। Needs Leeds Asian school, Jeet Narayan Path, Nahar Chowk, Bailey road, Patna में लिया गया था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बिहार biscomaun, ठीक है, दूसरे का नहीं है, बिहार biscomaun का ही है। तो ये जो था रिटेन एग्जामिनेशन, ये भी देख लीजिए, रिटेन एग्जामिनेशन का है। यहाँ पर हमने नाम और ये सब जो ब्लर कर दिया है ताकि उनका जो है प्राइवेसी बना रहे। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है उस समय जो है 10 मार्च को एग्जाम लिया गया था। अब आपको दिखाएंगे कि रिजल्ट कब आया था और किस तरह आया था। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, इस तरह के पीडीएफ के साथ रिजल्ट आया था। ठीक है, जस्ट उसके डेढ़ माह बाद यानी 45 दिन बाद रिजल्ट जारी कर दिया गया था। ठीक है दोस्तों, आपको ये भी प्रूफ दिखाएंगे कि कैसे 45 दिन बाद कर दिया गया था। ठीक है दोस्तों, इस पर डेट नहीं मिला तो इसके लिए हमें खेद है, डेट यहाँ पर होता तो आप लोग क्लियर हो जाते कि कब आया था, लेकिन डेट नहीं मिला। लेकिन उसके एग्जाम के 45 दिन बाद, ठीक है दोस्तों, यानी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है हुआ था 10 मार्च को एग्ज़ाम, और इसके बाद आपको दस, दस मार्च के बाद 10 अप्रैल और लगभग मई के लगभग रिजल्ट जारी कर दिया गया था दोस्तों। तो चलिए आपको दिखाते हैं और कुछ। तो जो है मार्च में यानी 10 मार्च को आपको दिखाया कि उनका एग्ज़ाम था, आपको प्रूफ के साथ दिखा रहे हैं, 10 मार्च को उनका एग्ज़ाम था। ठीक है दोस्तों, और फिर इंटरव्यू जो होता है, देखिए दोस्तों यहाँ पर इंटरव्यू लिखा हुआ है, ध्यान से देखिएगा, ये biscomaun का ही है और सेम वही वैकेंसी था 2019 वाला। देख लीजिए यहाँ पर 6/15/2019 डेट भी ऊपर है, डेट मेंशन है। तो देखिए दोस्तों 24/6/2019 को उनका इंटरव्यू था उन व्यक्ति का। ठीक है, यहाँ पर हमने नाम और ये जो है ब्लर कर दिया है। साढ़े नौ बजे से साढ़े दस बजे उनका चौबीस छः दो हज़ार उन्नीस को उनका इंटरव्यू था दोस्तों।
तो यानी कह सकते हैं कि 10 मार्च को एग्ज़ाम हुआ था और 45 या फिर एक दो महीने मानकर चलिए, दो महीने के लगभग रिजल्ट आया हुआ था। आपको मार्च, अप्रैल, मई लास्ट तक आ गया था, ठीक है। मार्च के बाद अप्रैल लास्ट तक, यानी मई में रिजल्ट आ गया था और जून में 24 जून को इनका जो है आ, मई में रिजल्ट आ गया और 24 जून 2019 को इनका जो था इंटरव्यू था, ठीक है दोस्तों, साढ़े नौ से साढ़े दस। तो यानी हम कह सकते हैं कि 31 मार्च को एग्जाम हुआ है और आज 5 फरवरी का ये वीडियो मैं अपलोड करने जा रहा हूँ। तो आज के लास्ट जस्ट एकदम फरवरी लास्ट तक यानी मार्च आने से पहले पहले तक आपका रिजल्ट कंफर्म आ जाएगा दोस्तों, इसमें कोई डाउट नहीं है। लास्ट मार्च से पहले पहले आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, लास्ट अप्रैल से लास्ट अप्रैल तक आप लोगों का रिजल्ट आ जाने की पूरी संभावना है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो ये सवाल था कि रिजल्ट का, ठीक है, रिजल्ट कब तक आएगा, तो आपको क्लियर कर दें कि लास्ट फरवरी तक या मार्च के शुरुआती हफ्तों में आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब देखिए, अब ये जो दूसरा सवाल था दोस्तों कि रिजल्ट के बाद इंटरव्यू के बारे में नहीं, इसमें जो है कितने लड़के सिलेक्ट होंगे, तो चलिए आपको दिखाते हैं कुछ। उस समय पाँच गुना लड़के सिलेक्ट लिए गए थे, ठीक है दोस्तों, उस समय पाँच गुना लड़के सिलेक्ट लिए गए थे और बाद में जो है एक, एक गुना कर दिया गया इंटरव्यू के बाद, ठीक है दोस्तों। और इंटरव्यू से पहले भी एक प्रोसेस होता है, आ, कुछ लिखना होता है निबंध टाइप का, उसके बारे में भी कुछ बताएंगे आगे, तो आगे वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए आगे और बताते हैं आपको कि कैसे पाँच गुना रिजल्ट लिया जाएगा और इस एग्जाम में आपको कितने लड़के टोटल सिलेक्ट किए जाएंगे। चलिए आपको दिखाते हैं और कुछ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर Bihar state cooperative marketing union Biscomaun Bihar Jharkhand, तो ये इसका जो है नया वाला नोटिफिकेशन जो इस साल आया हुआ है 2020 का, ये वाला नोटिफिकेशन है। आपको दिखाएंगे किस तरह कितने लड़के सिलेक्ट होंगे। देखिए दोस्तों, इसमें जो है पहला जो फाइनेंस कम अकाउंट ऑफिसर का, इसमें टोटल एक वैकेंसी है, तो इसमें एक गुणे पाँच यानी कुल पाँच लड़के, तो पाँच कैंडिडेट यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। अगला हो जाएगा आपका रेंज ऑफिसर का, ठीक है दोस्तों, इसमें कुल टोटल वैकेंसी बीस है, ठीक है दोस्तों। तो बीस पाँचे सौ यानी एक सौ पाँच जोड़ते जाइएगा दोस्तों, एक सौ पाँच हो जाएगा। अब देखिए आगे जो है एक सौ पाँच के बाद जूनियर सिविल इंजीनियर की वैकेंसी है, इसमें कुल टोटल पोस्ट दो है, तो ये भी पाँच दूनी के दस, एक सौ पंद्रह हो गए दोस्तों। चलिए अब आगे चलते हैं और आगे है असिस्टेंट आईटी मैनेजर का, इसमें भी दो पोस्ट है, तो ये भी दस जोड़ लीजिए, अब हो गए एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस। चलिए आगे और दिखाते हैं आप लोगों को दोस्तों। अब है ऑफिस असिस्टेंट कम असिस्टेंट का, ठीक है, ऑफिस एग्जीक्यूटिव कम असिस्टेंट का, ये भी दस है, तो दस पाँच पचास, कितना जोड़े थे एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास, एक सौ पचहत्तर।
एक सौ पचहत्तर कैंडिडेट हुए दोस्तों। और आगे देखते हैं, अकाउंट असिस्टेंट में है कुल पाँच, यह भी एक सौ पचहत्तर और ये पच्चीस, दो सौ हो गए, दो सौ लोग अभी तक सेलेक्ट होंगे। ठीक है दोस्तों, आगे आपको बताते हैं। चलिए असिस्टेंट गोडाउन मैनेजर में इसमें कुल अट्ठासी पोस्ट हैं और अट्ठासी गुणे पाँच करेंगे तो आठ पाँच चालीस, चार आठ पाँच चालीस, चार चौवालीस, चार सौ चालीस और दो छः सौ चालीस, अभी कैंडिडेट छः सौ चालीस हुए। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। और कंप्यूटर ऑपरेटर कम टाइपिस्ट 640 में 25 और जोड़ देंगे, छः सौ पैंसठ हो जाएगा, छः सौ पैंसठ कैंडिडेट अब हो गए दोस्तों। चलिए और आगे देखते हैं। लास्ट में है दोस्तों सेल्समैन कम एनटीएस का, इसमें 142 है और छः सौ पैंसठ, एक सौ बयालीस का पाँच से गुणा करते हैं, पाँच दूना दस और पाँच चौके बीस, एक इक्कीस, दो और पाँच दो सात, सात सौ दस इसमें और छः सौ पैंसठ उसमें, छः सौ पैंसठ उसमें, तो ये टोटल हो जाएंगे आपको छः सौ पैंसठ और सात सौ दस, छः सौ पैंसठ, छः सौ पैंसठ और सात सौ दस ऐड करते हैं तो फाइव और ये हो जाएगा सेवन और ये हो जाएगा तेरह सौ, यानी तेरह सौ पचहत्तर कैंडिडेट इसमें टोटल सेलेक्ट किए जाएंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इसमें कुल तेरह सौ पचहत्तर कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे और लगभग टेन थाउजेंड के लगभग एग्जाम दिए हैं कैंडिडेट, कुल दस हज़ार लोग एग्जाम दिए हैं और तेरह सौ पचहत्तर कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट किए जाएंगे। तो ये था सिलेक्शन कि कितना लोगों का सिलेक्शन होगा। अब दोस्तों आपको बताने वाले हैं कि इसमें आगे का क्या प्रोसेस है। देखिए आगे का जो प्रोसेस है दोस्तों, इसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू का आपको एडमिट कार्ड पिछले साल का दिखा चुके हैं आप लोगों को, तो इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू के साथ साथ आपको पहले बैठाकर एक घंटे पहले आपको एक निबंध लिखने के लिए दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, निबंध लिखने के लिए दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो निबंध आपको लिखना होता है और निबंध के बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। ठीक है, अब इंटरव्यू में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है दोस्तों, कैसे क्वेश्चन रहते हैं और निबंध क्या चीज़ पर लिखना होता है, सारी चीज़ें आपको आगे मैं बताने वाला हूँ आगे की वीडियोज़ में। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा दोस्तों। मैं आ, सारी चीज़ें आपको जैसे ही सिलेक्शन होगा, निबंध किस चीज़ पर आएगा, आपको पूरा निबंध का रिवीजन भी करा देंगे सर, कैसे ए, ए, आप लोगों को रिवीजन करा देंगे, किस तरह का निबंध पूछेगा, क्या आपको निबंध में लिखना होगा और कैसे निबंध लिखना होगा। इसके बाद इंटरव्यू का जहाँ तक सवाल है तो इंटरव्यू का मॉक टेस्ट करा देंगे, जब तक पंद्रह बीस दिन जो भी रहेगा सारा आप लोगों को मॉक टेस्ट करा देंगे कि क्या इंटरव्यू में आता है दोस्तों, क्योंकि पिछले साल खुद हम इंटरव्यू दिए थे, खैर मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया था इंटरव्यू के बाद, तो मैं इंटरव्यू आपको बताऊंगा कि क्या चीज़ इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। तो आप लोग तैयार रहिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो इसी तरह की और भी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जाते जाते वीडियो को लाइक करके जाइएगा दोस्तों। चलिए, थैंक यू।